में दोस्तों संख्यापरदति के एक मेहतफुर बिंदू सेसफल निकालने पर चर्चा कर रहे थे सेसफल के इस अगली सेशन में चलते हैं हम प्रेसनों पर चल रहे थे इसमें हम कुछ प्रेसनों को करा चुके थे आगे यह जैसे प्रेसन देखें और उसके माद्य वे समझने करें जैसे एक क्वेश्चन है 17 की पावर 19 में 18 से भाग देने पर कितना सेस बचता है घखो जैसे क्वेश्चन है 17 की पोवर 19 में 18 से भाग देने पर कितना से सबस्चता है इस इसकोम को अलगरने के लिए Representatives रहां सबसे पहले हम यह देखेंगे कि जब किसी गातांग वाली संख्या में और सब भाग देते हैं तो किस प्रकार भाग dual से जैसे कोई चंख है मालोग पांच पांच उप्स में Leonardo फांच फांच मेंप्स मैं पांच मुर्टिप्लय फांच वॉक्ट है जिसमें चार से वाग दें तो लिह राज सी कक्रों क्तोंना चल त próximo सम्चता है ना करें उत्र में 4 इसको हलका रहेंगे तो 1 अपंव में 4 आएगा अरता के यह सेस कि recent लाइख 10 कि लोस्टेगा 1 ऐसे यदि देखते हैं तो सत्रा की पोवर सत्रा मुल्टिप्लाई सत्रा मुल्टिप्लाई सत्रा मुल्टिप्लाई सत्रा मुल्टिप्लाई सत्रा इसमें यदि हम चार से बाग देते हैं कितने से चार से बाग देते हैं तो चार चोका सोला यहां एक सेस्वल बचेगा यहां एक बचेगा यहां एक बच कि जब्राइब धं gr top ट्रते यक स्थと思 अलगवांट करते कि जो शंक्रिया हुए होती है उसी संक्रिया को सुंतुम् पिंगे के रूप में करते हैं और हम अकर लगे पृति एश्ञाव लगा देते हैं वह आतर मैं से से ही देखो je जो multiply कि aha के सब्सक्रा खोती है जह sono मंधीपसमकी होती है तो जतनी ही बाप अती है अतरी आपर गात लंग जाती है और जब जब अम सब्सकत्य आप मल्टिप्राई-गत्राम के को हम इस रूप में भी लेके नस देखे वाग तो और मिल्ट कितनी में 100000 के चार पता रहें जब 4 बड़ें इसके चार पता रहें, न जब पोल आरें to 85. claro तो वन आएगा दे अधियां इसी प्रकार से इस प्रेसन को यादि देखेंगे तो ये प्रेसन देर रखा है 17 की पर उननीस इस कितने से भाग दवार है तो ध्यान रखनाए सबसे पहले यह कितनी बार लिधा तुमार नित कृते हो ओगार। इसमें यह देनेशा वा ila तो्लिक्षा कि वांशोय यह कौन Herself की जैसे यहां प्रफि बाच एक तो has also met unterstützen कि सब्सक्राइब कना इस फरिया है NRSD के कृछ लेगा मैंने का टाओ कि हमारा जो फ्रेशन यह तरील के साथ आ होता है ऑच अपर उस प्रदेखो जैसे ल यह आख देंगे तो डनात्रों से स्पलोब सब्सक्राइब जब सब्सक्राइब कितना एगा इसे परकार देखेंगे जैसे यहां आप से सब्सक्राइब नात्रों नियुकति सब्सक्राइब संक्राइब क्योंट स्रंक्रा बढ़ी हो जाएगी अमें तिम्हाग से सोचना है यदि हम से 17 बोटाइब करए लिखेंगे तो बहुत बढ़ी संही होता हों जाएगा संभभ लेकर पहले को मैनस वन का मल्टिप्लाइग यहां नीचे 18 आएगी नीचे क्या एगी 18 द्यान दो जब मैनस की संक्या का मैनस से मल्टिप्लाइग करते हैं देखो यह तो समझ माई गया होगा ध्यान दो, जब माइनस की संक्या का माइनस से मल्टिप्लाई करते हैं, जब माइनस की संक्या का माइनस की संक्या से मल्टिप्लाई करते हैं, तो माइनस आता है, जब माइनस की संक्या का प्लस से मल्टिप्लाई करते हैं, तो माइनस आता है, जब माइनस की संक्या का प्लस से मैनस मैनस से मैनस मैनस का गुणा करते जाएंगी तो पिरतियक दो संख्या जो मैनस की होंगी उनका मैनस होता जाएगा तब तक तो बनेगा दनकाचन दन एक आएगा लेकन जैसे ही इसका मतलब है यह 19,6 लिखने का मतलब 18 बार तो एक मैनस सर دेखे तो यह सेस कोना रहा है मैंनसी जब हमारा सेस मैञस hanno होता है तो मैनस वनiche को use मैं नहीं लेते तो दूसरा सेस के देखें गें जिसका जोड 18 रहे हैं अर्था benefits कितना होगा बरफल वनाघ्त का 17 होगा हप्लस तो में आंसर जो मैंना smoothly हमको लेंगे हैं नहीं मैंना अंसर 17 ऑफ यह ही हमारा सबस्कों सब्सक्राइब यह अब देखोंगो जत्व race कि संख्याक आगडा। जय इस जब माइशार किसंख्याक आगडा। सम भार मतलब समुवार हो मतलब दोदोगे जोडे हो जैस दो बार च्राइप apparat 6 आटवार के उपर क है दो बर एधूर कि दो बार मल्रीप्जाई होता है सो दनाव्क हλαती है लेकिन जैसे निया कि मैंे संख्या के रूप में तीसरி वार कुणा ऊता है जैसे मैंनस मैंनस से प्लस गएप फिर प्लस से मैनस करते हैं अर्था विसम संख्या आती है जहां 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 वहां माइनस की चिन्न का मतलब माइनस की संख्या होती है मैनस का सेस्पल बचता है और जहां-जहां प्लस की गाता अंकागी वहां प्लस सेस्पल बचेगा जब माइनस सेस्पल बचता है हमारा तो इसी स खूल के बताया था उपन करके लेकिन सीधा सीधा देखें तो 17 की पोवर 19 में सीधा सीधा 18 से डिवाइड करेंगे तो देखो पोवर को भी छोड़ो सबसे पहले पोवर को छोड़ो 17 में भाग देंगे तो तो एक शियसफल दो रचेगा 17 ठीक है एक कितना वचेगा मायनस वन आव नीचे कितना है यह लिक़रा 17 की पोवर में यह सब्सक्लीच है और इसकी पोवर लग रही है 19 कितनी 19 अब हम सब्सक्राइब भाग से मिल्टिप्लाइब करेंगा रहें दो तो बड़ी संख्या हो तो जब माइनस की पौवर पर समसंख्या गात में होती हैं, जब माइनस के उपर समसंख्या गात में होती हैं, तब तो उसका अंसर दनात्मक बनाता है, माइनस बन के उपर, लेकिन यदि माइनस बन के उपर बिसमसंख्या में गात होती हैं, तो यहां हमारे इस वाले का अंसर इस वाले कांसर क्या आएगा ? मैंनस 1 आएगा, अप उन में 18 या मैंनस 6 बस रहा है लेकर 6 मैंनस है तो इसका दूसरा सिस कैसे लिखा लेंगे ? 18 मैंनस 1 इकल टू 17 यह हमारा 6 आएगा जो कि हमारा आंसर है करो ठीक इसी प्रकार से आगे का और प्रेसंद देखेंगे उसको रहने तो इसको इमेटाते जैसे चौदा की पौवर सोला में चौदा की पौवर सोला में तेरह से भाग देने पर सेस्फल कतना बचता है चौदा की पौवर सोला में तेरह से भाग देने पर सेस्फल कितना बचता है अब देखो इसी को देखते हम यह कितना बचता है यह कितना है चौदा यह नीचे कितना है तेरह यहां कितनी पौवर है सोला अब देखो जैसे ही चौदा में तेरह का भाग देंगे तो सेस्फ क्या आएगा एक आएगा पौवर करेंगे अपन में तेरह करेंगे तू कितना ऐगा वन-अंसर यह मारा सेस्फल कितना आएगा वन-अंसर यह मारा सेस्फल अगर देखे हैं इसी वाले प्रेशन को ड़ा लेते जैसे 19 की पोवर 35 में 18 से बाग देने पर यह एक जामपल है 19 की पोवर 35 में 18 से बाग देने पर सेस्वल कितना बचता है 19 की पोवर 35 में 18 से बाग देने पर सेस्वल कितना बचता है देखो यह 19 और यह नीचे 18 की पोवर 35 में जब सेस्वल नकालेंगे तो कितना बचेगा देखो यहां हम दोने सेस्वल देखते हैं तो एक से स्वट वाँद है एक से स्वल कितना हाएगा कितना 17 एक से स्वल कितना आएगा सत्रा माइनस का एक से स्वल का है ऑन की पौर पे जीन में jegaden लिखेंगे तो क्या होगा यह बन का लावण इथारख अर्थात बन अपन में अठारा होगा अर्थात जो सेश्पल होगा वह अठारा एक वन आएगा किना आएगा वन आएगा कितना सेश्पल आएगा वन ऐसे ही आगे देखते हैं साथ की पवर थर्टीन प्लस में वन से वन में छे से बाग देने पर साथ की पवर थर्टीन में प्लस वन में छे से बाग देने पर सेश्पल क्या आता है देखो इसको देखते हैं साथ की पवर थर्टीन में प्लस वन इसमें छे से बाग देने पर SESFAL क्या आएगा? जब हम इसको देखेंगे, तो सबसे पहले हम अलग-अलग भाग करके देखेंगे, इसका अलग-अलग बाग करके, अलग-अलग- से नकालेंगे, जो संग्रिया लग रही है मुझस संग्रिया को हल करेंगे, जैसे यहाँ पे कितना है, 7 की इप ऊबर 13, में 6 कितना हैगा, 1 आएगा, 1 की ऊबर 13 हैगा, उसमें, जैसे ही 1 की ऊबर 13 होगा, वो 1 हो जाएगा, और यहाँ पे 1 शेस्फल आएगा, हरता, इसको 1 की पौवर 13, यह शेस्फल के रूप में लिख रहे हैं, प्लस 1 अ पॉन में six कितना है एक वन प्लस बन अपॉन में six जो इसको हल करेंगे तो यह आएगा टू अपॉन में six अर्था जो हमारा शेस पलाएगा अ कि वाद दो आएगा कितना आएगा दो कि सीदा सीदा कि कितना रहा है दो आ रहा है कि आगे और प्रसंद देखते हैं कि इसको नोट करो जैसे और प्रसंद देखें कि दो की पावर 63 मैं 9 से वाग देने पर कितना सेस पल बचता है कि दो की पावर 63 मैं 9 से वाग देने पर कि दो की पावर 63 मैं 9 से वाग देने पर सेस पल कितना बचता है देखो जब हम दो की पावर 63 मैं 9 से वाग देंगे तो सेस पल ग्याद करेंगे देखो जब हमारी संक्या हमारी संख्या के नजदी की में होती है जैसे या तो यह कम हो यह ज्यादा हो तब हम सेस्फल ग्यांत करने में आसानी होती है जैसे हम अभी प्रेसंट कर रहे थे जैसे इसको देखेंगे तो 2 की पावर 63 जैसे हम इसको हलक करेंगे तो क्या आएगा तो मल्टिप्लाइट टू मल्टिप्लाइट टू मल्टिप्लाइट 63 बार आएगा अपन में नाइन अब देखो जैसे यहां सेस्वल लिखा लें तो यहां सेस्वल कितना कतना आएगा एक तो दो आएगा प्लस का यहां सेस्वल कितना कतना आएगा एक तो दो आएगा प्लस का दूसरा कतना आएगा माइनस साथ आएगा यहां दो आएगा माइनस साथ आएगा अब ऐसे बचने के लिए इससे बचने के लिए हम क्या करेंगे इसको देखो उस प्रोसेस को देखो इसे इतनी लंबी प्रोसेस से बचने के लिए हम एक इसमें प्रोसेस यूज करते हैं जैसे टू की पावर 63 इसको 2 की पावर 63 न लिखे 2 की पावर 3 इसकी पावर 21 लिख देते हैं और इसको 9 की 9 करते हैं देखो ऐसे कैसे लिख दिया हम जानते हैं कि कोई संख्या ए इसकी पावर ए और उसकी पावर ए और उसकी पावर ए रगाई हुई है तो इस प्रकार की संख्या को जब हम सरालतम रूप में लिखते हैं तो ये संख्या हमारी एक ही पावर N multiply M दोनों इतना होती है इतना होती है जब हम इस प्रकार के सुत्र में इस प्रकार के सुत्र में जब हम इसको लेखते हैं 63 को क्या लेख सकते हैं 21 multiply 321 दिया 63 और यह 63 है जैसे यहां M into N लिख दिया इसको M N न कहके यदि आपको समझने में असब्दा लगे तो इसको N multiply N भी लिख सकते हैं क्या N multiply M अरतार जो दोनों गातंक हैं यह वाली दोनों गातंक इनका जो multiply होगा वो इस वाली के बराबर होगा ठीक है उस उस प्रकार के होर्मुले से हम इस प्रकार लेख सकते हैं जब इस प्रकार हमें लेखहेंगे तो यह क्या हो जाएगा टू कि अमतल्र घॉल्ष अ क्टिन ऐगा आठ ड्म में ओन और यह कितनी पहोल हो जाएगी ट्वर्टीवन अब देक़्ों अब यहां स्थ कितना बसंद सैनल क Commons कि यह 6 कितनर रचेगा बता हो यह यह जो सेस है यह वाला इसके उपर 1 को प्लस का आथ ही देखे रहा है एक माइनस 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 का को ग्ना पर दाई टार मैंने बताया था करें तो हमारी जो मल्टिप्लाई की फोर में बहुत बड़ी हो जाएगी उससे हम कभी अल नहीं कर सकते हैं तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा इसलिए माइनस वन की पौवर 21 अपॉन्मेंट नो अब देखो जब कोई संक्या माइनस की होती है माइनस की पौवर विसम संक् कितनी भी पौवर हो एक ही आएगा लेकिन जब माइनस चंड की उपूर होती है तो माइनस आएगा अर्था माइनस वन की पौवर 21 का मतलब माइनस बनाएगा अपॉन्मेंट नो अर्था तमारा सेस्पल यहां कि तरह बचला है माइनस एक जबम धनात्मक सेस्पल इसका जो आठ होगा यह हमारा सेस्पल है क्या आठ अंसर है जो कि सेस्पल है कि यह प्रेशन करो पतार सकते है और प्रेशन देखें इसी प्रकार के जैसे ती पाउर अर्शट में 82 से बाग देने पर सेस्पल कितना बच गया देखो के तीन इसी पाउर अर्शट में 82 से बाग देने पर सेस्पल कितना बचता है यह वाला question है question change हो गया है देखो इस पॉल करेंगे यह दिरक्त तीन की power 68 में 82 से भाग देने पर सेज कितना बचेगा सेज कि यह ग्याद करना है इसको कैसे ग्याद करेंगे देखो जब तीन की power 68 का मतलब हो था तीन बहुत बड़ा time हो जाएगा बहुत बड़ी संख्या होगी इस प्रकार कोई ऐसी संख्या बनाते 68 में से जो हमारे 82 के आच पास हो 82 के आच पास हो तो जैसे हम 3 multiply 3 multiply 3 multiply 3 multiply 3 3 जैसे तीन की power 4 करेंगे तो हमारा आता 1-8, 3-9, 9-9, 27, 27-8, 81, तो हम इसको हम 68 को सत्रा मल्टिप्लाई चार लेख सकते हैं, शत्रा चकार उल्ट, जब हम 68 को सत्रा मल्टिप्लाई चार लेख सकते हैं, तो ठीक पहले बाले प्रेशन की तरह हैं, इसको 3 की पोवर, चार की पॉवर 17 लेख सकते हैं कि नहीं लेख सकते हैं बताओ इसको लेख सकते हैं 82 ठीक इसी प्रकार लेख देंगे देखो 1764 शुत्र हमारा यह वाला है था अभी काम में कौम सा एकी पॉवर M की पॉवर N इसको ऐसे लिख दो या एकी पॉवर N की पॉवर M इक्वल टू बताया था एकी पॉवर M इन्टू N या की पॉवर M multiply N इसको आगे बीचे लेख सकते हैं इसको ऊपर नीचे लेख सकते हैं इस प्रकार का सुत्र था इस सुत्र के माद्ध्यों से इसी लिख दो था तीन की पॉवर 4 का मतलब हला हमारा एटी वन कितना हुता है एट्टी वन इसकी पोवर सत्रा्व आए एटीट बिद्रों कितना एक द भाग देंगे तो हमारा सेस्पल प RJगा एक पर सेस्पल बचेगा हमारा जुआ यह कितना बचेगा Step zap and कितना वचेगा मैनस 1 अब 81 का multiply 17 बार करेंगे तो तो हमारा time भी बहुत लगेगा और present का answer भी हमारा multiply करने पर बहुत time लगेगा बहुत बड़ा answer हाएगा फिर हम 18 से भाग देंगे तो हमारा हल करना बहुत कठिन हो जाएगा अर्ता था मैनस 1 की power 17 करेंगे तो मैनस 1 की power 17 का मतलब के बहुत है मैनस 1 अपान में 82 जब व erfolg मैनस 1 depuis यूज़ न करते होए हम ड़नात्रोंक 65 नकाले एंगे तो इसके लिए दहनात्रोंक 65 बराबर शेस फल वरावर 82-1 वरावर 81 अर्थात अमारा जो इस वाली प्रेशन है ये वाला प्रेशन इसका प्रेशन 81 आएगा शेस फल कितना आएगा शेस फल 81 शेस फल करो इसी प्रकार का आगे का और प्रेशन देखें एक प्रेस्ण और है जैसे दो की पोवर चोट में नो से बाग देने पर स्वल कितना बचेगा देखो इसको अल करीगेगे तो इसको अल करने के लिए क्या में नो आप का मल्टिप्लेइं बाग करें तो अमारा इस इस्टम नहीं बनेगा लेकिन टूट दो की अब देखो यह लेकिन वंते सिक्सटी फॉर लेकिन जासे म तीन का अद्धितुप्लाई है और प्रय देखें उसका गड spindle करने पर हमारा सिक्स्टी पो आएगा किया सोचो करें की मल्टिप्लाई बहुत 20 दिया साइट साइट आएगाा एकिश तर्य के agen में 21 आ रहा है जो स्टेरे सकते स्टेरिव करें तो 66 रहा है नहीं तो हम क्या करेंगे इसमें से एक 20 पर 1 सबसे पहले क्या करेंगे इस वाले इत्रफटर में सब से पहले 2 से पहले 2 आट एक था टो हम जैसे ही आठ लखेंगे तो हमारा एक तो प्लस गाट बनेगा एक माइनस का बनेगा तो हम दो की पॉवर imp 36 से सिध 57 करेंगे जो मरए फ्रीक सिधा मल्लीप्राइए चरीफ और हमारा गर बहुत बड़ा हो जाएगा तो लेकिन 2 की पॉवर 1 का multiply 2 की पॉवर 1 का 1 इसको लिखेंगे 2 की पॉवर 3 की पॉवर 21 लिख दिया इसको देखो upon में 9 इसको दोबारा आगे देखें 2 की पॉवर 1 multiply यह 8 हो गया इसकी पॉवर 21 एक बच्च पॉवर 21 multiply यह आएगा डिवाइड में 9 यह देखो यहां शेश्पल कतना है एक तो शेश्पल यहां दो बच रहा है इसको दो की पॉवर 1 को 2 लिख दो कोई दिक्कत नहीं है दो की पॉवर 1 का मतलब 2 होता है लिखो मतले को कोई दिक्कत नहीं दो दो का 2 ही रखो इसमें तो शेश्पल एक दो बच्चेगा एक मैनस 6 बच्चेगा नहीं सोरी एक तो 2 एक मैनस 7 ठीक है और यहां शेश्पल कतना बच्चेगा एक तो आएगा शेश्पल 8 एक बच्चेगा मैनस 1 शेश्पल ठीक है इसको अल करेंगे देखो यह अल करने का तरीका इसका 21 appointment 9 कितना आ रहा है 21 appointment 9 अब देखो जैसे ही हम इसको हल करेंगे तो यह माइनस वन आएगा 2 multiply minus 1 इसमें 9 ठीक है अब हम इसको जैसे ही हल करेंगे तो minus 1 से 2 का multiply जैसे ही होगा तो minus 2 आएगा कितना आएगा minus 2 appointment 9 अर्तात हमारा यहां पर झारा मैनस लेकिन धनात्मक सेसफवल ञयान करने के लिए यह तो मैनस दो करने मैनस अर्तात नंव माइनश दो बरावर के लिए धनात्मक 6 ऐसंसे ग्याद करएं है तो कैसे करेंडत गरेंगे जो नीचे वाली संक्या 9 है में नौ से भाग देने पर कितना आएगा साथ अपर सेस्फल साथ यह जो साथ आ रहा है वारा यह यह मैंन सेस्फल यह हमारा आंसर यह क्या आंसर आगे क्वेश्चन करते हैं इसको लेको समझ में नहीं आए तो वीडियो दुबारा देखें यदि फिर भी समझ में नहीं आता है तो कमेंट करके और हमें सुझाव देने के लिए बोलें आगे का प्रिश्चन देखते हैं पांच की पौवर पच्चीस में 500 से भाग देने पर सेस्फल कितना बचता है इस वाले प्रिश्चन को देखते हैं पांच की पौवर पच्चीस में 500 से भाग देने पर पांच की पौवर पच्चीस में पांच की पौवर पच्चीस में 500 से भाग देने पर सेस्फल कितना बचता है इस वाले प्रिश्चन को देखो करके देखते हैं सबसे पहले हमें क्या करना है यह पांच लिए इसकी पौवर पच्चीस लिए अब अपॉन में कितना कर लिया अब देखो इस प्रकार के प्रेस्चन को करने के लिए सबसे पहले हम इधर एक कैसी संगर्शन बनाते हैं जोगी सरल्तम हो कितनी कैसी हो सरल्तम हो जिस से हम भाग देब सक्या ता नहीं ते है इसको ल Ari genius सुव से पहले हम टोड़ते हैं पांच मल्टिप्लाई सौ कितना करते हैं नीचे में अपन में इसको लेकेंगे 5 x 5 x 5 x 4 देखो 5 x 25 x 125 x 125 x 125 x 4 वरावर 500 इस 5 को तोड़ लिया जैसे हमने तोड़ लिया तो नीचे कतना है 5 अब यह 5 की पावर 125 हो रहा है 5 की पावर 125 हो रहा है तो हमें क्या है कि नीचे वाली यह 5 पांच को जैसे हम अगर हम अलगलग एक साथ भाग देंगे तो तुम्हारा अंसर आने में सल्तम रूप नहीं मिलेगा और जो हमारी कैल्कुलेशन हो जागी वह बहुत कठने हो जाएगी लेकिन हम इसको डारेक्ट काट रहें फिर देखे पांच मालन्टिफिलए पांच कि ये पांच मालटिफिलए पांच मालन पांच इन वाल तो इससे भाग लगा है अब देखों इसको एक दो तीन पाँच पांच के एक दो तीन वार काट दिया जब तीन वार कट जाएगा तो उपर कितना वचेगा पांच की पोवर एक सो 122 कितना 122 अपॉन में कितना हैं चार कितना बचना है 4 लेकिन है डियान दे ना हैं कि हमने 5 5 5 25 25 से 125 अर्था हमने 125 से भाग दिया है और उप्रवाली संक्या को नीच वाली शंक्या को सेम तो सेम काड़ दिया है तो जतना भी हमारा सेसफल आएगा जटना भी हमारा सेसफल आएगा उसमें हमें 125 से multiply करना है वह ही हमारा answer होगा अब यहां देखो इसका सेसफल निका लेंगे तो इसके दो सेटफल आएंगे पांच की एक तो आएगा प्लस बन एक आएगा इसको अलगरेंगे तो किसको अलगरेंगे हैं तो संरा यह तो यह वाले कितना कही को सितना फरा näm 떨 Giq से लेकिन हमने क्या किया यह 525 वर काज़ा यह तो हमारा मैंसे अर्था ऩो और तक 151 में कि 5 Niagara देने पर कि एक मेल्टिपलाई 125 आथे मत बोलो एक मेल्टिपलाई पांच मेल्टिपलाई पांच मेल्टिपलाई पांच वराबर एक सो पत्चीस स्येस पल बच रहतेंगे कितना मेन कि जिसा पल आएगा कि अतारो कि एक प्रेशन हो रहा है साही देखो इसको भी देखते हैं दो कि बहुर निन्यानुए में दस से भाग देने पर सेस्फल कतना बचेगा दो की पौवर निन्यानुए में दस से भाग देने पर सेस्फल कितना बचेगा देखो दो की पौवर निन्यानुए में दस से भाग देने पर सेस्फल कितना बचेगा इसको हम जब हल करेंगे दो की पौवर निन्यानुए में कि दस से भाग देने पर सेस्फल कितना बचेगा देखो जब इस प्रकार के प्रेस्फल को अलकर ते तो दो की पौवर निन्यानुए में अपन में दस देखो एए इसको ऐसी फौण में तोड़ो कि या तो वन बच्चे पलस पर सेस्फवचे बच्चे बच्चे बढ़ो या मैनस कर सेस्फ़चे बच्चे उससे क्या हमारा आज्था समर होजाएगा सर्वर करने के लिए जैसे जैसे हम 10 को भी तोड़ यहाँ पर यहाँ पर जैसे हम 2 की पावर निन्यान में इसको भी तोड़ें जैसे इसको तोड़ ले को इसको अटानवे को इसको लेख दो और चास कि 49 कि नाएन को की पावर को इसकी पोवर 49 और जैसे हमें इसको अलकरेंगे नीचे 5 रख दें़ें कितना 5 रख दें़ तो देखो यहां चार आएगा यहां एक तो करेंगे चार और चार वरा कोटीन आइन में पाइव जैसे हमनस नहां प्लिक शोचते को आज्यों को जैसे बाषन को वेams आ रहा है क्यों कर दोडरा नकालेंगे तो मैंनस यह बनारा तुम्हारा चार शेस्पल आगा अर्था इस वाल एकार शेस्पल कितना आ रहा है अब सेस्पल चार लेकिन कि हमने जो दो है ना दो यह दो काट दिया दो काट आए तो इस चार में दो को ना करेंगे अर्था अर्था दो की पोवर 99 में मैं दस से बाग देने पर दो मल्टिपलाई चार बराबर आठ शेस्पल बचेगा आठ शेस्पल बचेगा अर्था आगे के प्रेशन को हम फिर बाद में करते हैं इस सेस्पल को यहीं समापत करते हैं